नमस्कार, आप देख रहे हैं Samiksha News Network. जैसे कि सारी पूरे भारत देश की जनता को इस समय मालूम है कि मंदिरों के शहर जम्मू, यानी कि 20 फरवरी सुबह 11 बजे भारत देश के यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी पब्लिक रैली को संबोधित करेंगे। आईआईएम, एम्स, जम्मू और कश्मीर रेल जो कनेक्टिंग है उसका भी उद्घाटन करने जा सकते हैं। अब क्या कुछ संदेश जो है देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जनता को देंगे, जम्मू कश्मीर को क्या कोई नया तोहफा देने ले, देंगे, इसी सिलसिले में बातचीत करने के लिए हमारे साथ भाजपा किसान मोर्चा के उपाध्यक्ष Baba Chanchal Singh जी मौजूद है। क्या कहना चाहते हैं इस वीडियो के माध्यम से प्रधानमंत्री को, जानने की कोशिश करते हैं। बाबा जी, पहले तो आपका स्वागत है। 20 फरवरी को यशस्वी देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी जनता को संबोधित करेंगे। कहा जा रहा है प्रधानमंत्री की तरफ से एक लाख से भी ज्यादा जो न्योता है वो दिया गया है और अनुमान लगाया जा रहा है कि दो लाख से ऊपर संख्या में वहां जनता जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को सुनने के लिए पहुंचेगी। क्या कहें?
इस मौके पर मैं ये कहना चाहता हूं, मैं जम्मू कश्मीर के लोगों के आगे ये अपील करना चाहता हूं, सब लोग वहां आए, 20 तारीख 10 बजे, साढ़े दस बजे से पहले पहले वहां पहुंचे और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का हमें welcome करना चाहिए। आपने तोहफों की बात की है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने 370 टूटने के बाद हमें जम्मू कश्मीर में इतने तोहफे दिए हैं जो कि हम गिन नहीं सकते। जम्मू और कश्मीर में दो एम्स बनाए गए और रेलवे ब्रिज बनाया गया जो लगभग 15 अरब रुपए का जो रियासी में तैयार हुआ है, और रेलवे लगभग रेलवे लाइन जो है जम्मू कश्मीर में सब तैयार हो चुकी है और लखनपुर से लेकर जम्मू तक फ्लाईओवर और बड़े-बड़े रोड जो हैं वो बनाए जा रहे हैं और जम्मू से लेकर कश्मीर तक हाईवे जो तैयार किया है, पहले 14 घंटे 15 घंटे कश्मीर में पहुंच लगते थे पहुंचने के लिए, जाम में लोग फंसे रहते थे, लेकिन आज की डेट में हम 5 घंटे में जम्मू से कश्मीर पहुंच सकते हैं और 5 घंटे में कश्मीर से जम्मू पहुंच सकते हैं। ऐसे रोड जो हैं, बड़े-बड़े टनल्स जो तैयार किए हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी और भारतीय जनता पार्टी के सरकार के नेतृत्व में जो काम हुए हैं, हम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का welcome करते हैं और स्वागत करते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने हमें दूसरा तोहफा जो है जम्मू से लेके जीवल से लेके पुंछ तक जो हाईवे बनाया है, साढ़े सात घंटे हमें जम्मू से पुंछ लगते थे, आज वो हाईवे बनके लगभग तैयार हो चुका है, साढ़े तीन चार घंटे में हम पुंछ पहुंच सकते हैं। बहुत बड़े-बड़े काम जो सत्तर वर्ष के पिछली सरकारों के दौरान नहीं हुए थे, वो भारतीय जनता पार्टी ने करके दिखाए हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में एक हमारा रिंग रोड जो जम्मू में तैयार हुआ है, जिसकी चौड़ाई 200 फुट है, कई सौ किलोमीटर लंबाई है, वो रोड बन के रिंग रोड तैयार हो चुका है और जिस पर अरबों खरबों रुपए खर्चा जो है वो आया हुआ है। हमारे वर्ल्ड फोर्स के जवानों के लिए पूरे बॉर्डरों पर बंकर तैयार किए गए। कहते हैं जवान भारत की शान, जवान जब बॉर्डरों पर ड्यूटी देते हैं तो हम चैन की नींद सो पाते हैं। मैं सब वर्ग के लोगों को, सब धर्म के लोगों को यह कहना चाहता हूं, जम्मू कश्मीर के लोगों को, आए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का जम्मू में वेलकम करें और उनका स्वागत करें, जिन्होंने 370 हटने के बाद जितने काम हमारे जम्मू कश्मीर में किए हैं और बाकी पार्टियां जो हैं वो उसका टोटल भी नहीं मार सकती। कोरोना के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में हर गरीब को घर घर राशन देने का काम किया गया और टीका दवा लगाने का काम किया गया। आज झोला उठा के सब पार्टियां वोट मांगने के लिए तैयार हो चुकी हैं, लेकिन उस दौरान मुझे वो पार्टियां दिखाएं जहां हमारी भारत की जनता को कहीं इन लोगों ने राशन दिया है या दवा टीका में कहीं सरकार की मदद की है या भारत के लोगों की मदद की है। उस दौरान भूख के साथ हमारा भारत जो है वो लड़ रहा था, बीमारी के साथ लड़ रहा था। उस दौरान कोई भी पार्टी जो है भारत के सामने नहीं आई थी। अटल बिहारी वाजपेयी जी ने कहा था, लीडर आते रहेंगे जाते रहेंगे, हमारा भारत बचना चाहिए, हमारा देश बचना चाहिए। हमें देश के लिए काम करना चाहिए और देश के लिए जीना चाहिए, देश के लिए मरना चाहिए। हमें देश के लिए काम करना चाहिए। आज मैं यही कहना चाहता हूं, आज हमारे बीजेपी पार्टी के नेतृत्व में, भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में पत्थरबाजों को खत्म किया गया और मिलिटेंटों की जो फैक्ट्री चलती थी कश्मीर में उसको बंद किया गया। उग्रवादियों को गोली खिलाओ जम लोग भेजने का फैसला लिया गया। बेल्ट फोर्स को नंबर वन बनाने का फैसला लिया गया। और मैं ये कहना चाहता हूं, हमें ऐसे लीडर चाहिए जो देश को बढ़ावा दें, अपनी भारत की जनता को बचाने का काम करें। ऐसे लीडर नहीं होने चाहिए जो देश की जनता को लूट के अपने घर भरें और अपने खुद करोड़पति अरबपति बने। ऐसे लीडरों को उठा के जेल में बंद कर देना चाहिए। इसलिए मैं जम्मू कश्मीर की जनता के आगे अपील करना चाहता हूं, सब लोग आए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के वहां वेलकम के लिए हाजिर होएं और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का स्वागत करें। आपने देखा पिछली सरकारों के दौरान उन्नीस सौ सैंतालीस में जब हमारे हिंदुओं मुसलमानों को लड़ाया गया, कटवाया गया, मरवाया गया और भारत के दो टुकड़े किए गए, भारत का पाकिस्तान बनाया गया। और लेकिन जब पिछली सरकारों के दौरान, पिछली सरकारों के दौरान को लीडरों के दौरान हुआ है, वो अंग्रेजों के साथ मिलते हुए हमारा गल गल खून जो है हिंदू मुसलमानों का उस दौरान बगाया गया। उस दौरान कौन सी पार्टी थी, कौन से लीडर थे? उस दौरान भारतीय जनता पार्टी तो थी नहीं। उस दौरान एक ही पार्टी थी, कांग्रेस पार्टी। और कांग्रेस पार्टी के लीडर और हम, मैं ये कहना चाहता हूं, हमें देश को बचाने का काम करना चाहिए और देश को नंबर वन बनाने का काम करना चाहिए। पिछली सरकारों के दौरान राम मंदिर के नाम पर हिंदुओं मुसलमानों को लड़ाया गया, लेकिन राम मंदिर नहीं बनाया गया। आज भारतीय जनता पार्टी ने एक फैसला लिया है, उन्होंने कहा राम मंदिर बना के पूरे वर्ल्ड को दिखा दिया, पूरे देश को, पूरे भारत को दिखा दिया, ना हिंदुओं को लड़ने दिया ना मुसलमानों को लड़ने दिया। लेकिन वहां उसके पास जो मस्जिद थी उसको भी बनाने का फैसला जो है वो हाई बाबरी मस्जिद कोर्ट के थ्रू, कानून के थ्रू उसका भी फैसला किया गया, उसको भी हमारी सरकार बनाने का तैयारी कर रही है। मैं ये कहना चाहता हूं यार, लोगों को लड़ाने का और भड़काने का ये कौन सा नया तरीका जो है पिछले सत्तर वर्ष का चलता आ रहा है। मैं ये कहना चाहता हूं, हमें हमें भारत को बढ़ावा देने वाले जो लीडर हैं, ऐसे लीडरों का साथ देना चाहिए जो कि हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई सब भाई भाई सब लोगों को एकजुट होकर, एक मुठ होकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी एक नेत्र में देखते हैं। उन्होंने कोरोना के दौरान कभी नहीं देखा था या हिंदू है या मुसलमान है या सिख है या ईसाई है। उन्होंने कहा घर घर टीका दुआ जो है वो लगाने का काम करो, अपने भारत को बचाओ, और घर घर राशन देने का काम किया। लोगों को घर घर राशन पहुंचना चाहिए, फ्री राशन पहुंचना चाहिए, और किसानों के खाते में पैसे डालना, लाडली बेटी की स्कीम चलाना, कई ऐसी स्कीमें हैं जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने भारत में लागू की हैं। वो इतनी स्कीमें हैं जो गरीबों के हित में हैं। तो इसलिए मैं चाहता हूं हमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का वेलकम जो है जम्मू में करना चाहिए, सब लोगों ने आना चाहिए।
जी, जैसे कि आखिरी सवाल रहेगा, काफी सारी चीजें आपने खुद ही बोल दी, हमें बोल पूछने का सवाल पूछने की जरूरत ही नहीं पड़ी, मगर एक चीज जानना चाहते हैं, पल्ली मोड़ में भी Baba Chanchal Singh ने अपने जनता को लेकर वहां पर बड़ी रैली को लेकर वहां पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को सुनने गए, तो इस बार Baba Chanchal Singh जो कि किसान मोर्चा के उपाध्यक्ष भी हैं, कितनी संख्या में आप जनता को वहां पर लेकर जाएंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को सुनने के लिए?
देखो जी, मैं कहना चाहता हूं, हमारे बड़े भाई देवेंद्र सिंह राणा जी, पार्टी प्रेसिडेंट रविंद्र रैना जी, दोनों के संदेश मुझे पहुंच चुके हैं। मैं हजारों की संख्या में ये रैली लेके वहां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का वेलकम करने के लिए आगे तैयार रहूंगा। ऐसी कोई बात नहीं, हमारा प्रधानमंत्री हमारे सिर का ताज है, हमारी आन और बान और शान है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी। हम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का वहां लोगों के साथ मिलकर स्वागत करेंगे। और लेकिन मैं हर वर्ग के लोगों के आगे ये अपील करना चाहता हूं, सब लोग आए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का स्वागत करें। जय हिंद, जय भारत, जय माता दी।
बहुत बहुत शुक्रिया बात करने के लिए। इस समय हमारे साथ मौजूद थे भाजपा के वरिष्ठ नेता और भाजपा किसान मोर्चा के उपाध्यक्ष Baba Chanchal Singh, जिन्होंने साफ तौर पर स्पष्ट कर दिया कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हमारे सिर का ताज हैं और 20 फरवरी को वो मौलाना आजाद स्टेडियम में पब्लिक रैली को संबोधित करेंगे और क्या कुछ तोहफा भी देंगे। मगर Baba Chanchal Singh ने जम्मू कश्मीर की जनता से अपील करते हुए ये नजर आए कि प्रधानमंत्री आ रहे हैं, उनका मिलकर हम सबको स्वागत करना चाहिए। आप भी अपनी राय इस खबर को देखकर कमेंट बॉक्स में जरूर रखिएगा। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करिएगा और पल पल की खबर और पल पल की अपडेट के लिए जुड़े रहेगा Samiksha News Network के साथ। मेरे वीडियो जर्नलिस्ट और मुझे विनीत कारलू को दीजिए इजाजत। नमस्कार।